साथियों, अस्सलामु अलैकुम। आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप जहां भी होंगे खैर आफियत से होंगे। आज हम इस वीडियो में जानेंगे इजराइल फिलिस्तीन युद्ध की चुनिंदा खबरें, लेबनान का पावर, यमन की बहादुरी और ईरान का nuclear power बनाना। इसके साथ और बहुत कुछ तो बने रहे हमारे साथ आखिर तक। आप देख रहे हैं SD24, मैं ह्यूमैरा कुरैशी।
بهذا المشهد العظيم طفلة فلسطينية بعمر 12 عام ومتضامنة.
हिजबुल्लाह ने इजराइल के कई ठिकानों पर हमले किए और ये हमले आज भी लगातार जारी है। पिछले तीन दिनों में हिजबुल्लाह ने इजराइल के न्यू मोर्डेकाई बस्ती को निशाना बनाया। ये बस्ती का इजराइल के लिए बहुत खास मानी जाती है। सदर्न लेबनानी बॉर्डर पर बिरकत रिशा साइट को निशाना बनाकर तबाह कर दिया गया। इसी के साथ इजराइल के हदब यरून की एक साइट को तबाह कर दिया।
Children, how many more have to die?
يلا يا اخوان، هذا الرصاص.
जैसे कि हम सब जानते हैं, पिछले ग्यारह महीनों से इजराइल ने हजारों मुस्कुराती हुई जिंदगियां तबाह कर डाली। फिलिस्तीन में हर जगह मौत है, लेकिन इसके साथ कई ऐसी हंसती खेलती जिंदगियों को भी उजाड़ दिया जो फिलिस्तीन के हक में खड़ी थीं। अमेरिकन नागरिक आयशा नूर एगी अपनी पढ़ाई छोड़ फिलिस्तीन के नाबलुस में सेव बेटा आंदोलन में शामिल हुई थी। यह आंदोलन इजरायलियों ने हड़पी हुई जमीन के विरोध में किया जा रहा था। कल यानी 6 सितंबर को आईडीएफ ने उसे शहीद कर दिया। इसके 22 घंटे बाद अमेरिकी विदेश मंत्री ब्लिंकन ने कहा, जांच के बाद मौत के जिम्मेदारों पर कार्यवाही की जाएगी। हालांकि सारी दुनिया में आयशा नूर के कत्ल का वीडियो वायरल हो रहा है और आईडीएफ ने भी माना कि उन्होंने ही मारा। तो अब ब्लिंकन किस बात की जांच करेंगे पता नहीं। सबसे बड़ी खबर तो यह है कि ईरान अब nuclear power बन चुका है और ईरान से कई सारी हलचलें नजर आ रही हैं। इस बीच खबर है कि अमेरिका ने इजराइल की सुरक्षा के लिए एटॉमिक हथियार तैनात कर दिए हैं। इजराइल ने कहा, ईरान में अब हिम्मत नहीं है कि वो हम पर हमला करेगा। नेतन्याहू ने कहा, ईरान की धमकियों से अब नहीं डरेंगे। तो दूसरी तरफ रूस भी न्यूक्लियर हथियारों की तैनाती कर चुका है। बताया जा रहा है कि रूस अब यूरोपीय मुल्कों को निशाने बनाने की फिराक में है। इन दोनों खबरों की विस्तार से जानकारी कल सुबह के वीडियो में देंगे। हिजबुल्लाह ने फिर से नॉर्दर्न इजराइल के किरियत शमोना गैलीली पनहैंडल पर सत्तर रॉकेट्स से हमला किया है, जिसमें दो मकान तबाह हो चुके हैं। कितने लोग मारे गए हैं, इसका अभी तक आधिकारिक आंकड़ा सामने नहीं आया।
الله अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर।
हिजबुल्लाह ने बेईत हिलेल बैरक्स में साहल बटालियन के हेडक्वार्टर्स और डिशोन में इजरायली तोपखाने के ठिकानों को निशाना बनाकर कट्यूशा रॉकेट्स की बौछार कर दी। इजरायली सेना ने बयान जारी कर कहा, आज सुबह से लेबनान से नॉर्थर्न इलाकों में सत्तर रॉकेट दागे गए। वहीं हिब्रू मीडिया के मुताबिक लेबनान से दागे गए रॉकेट्स के गिरने के बाद उत्तर में डिशोन और रामोट नफ्ताली के बीच सड़क पर दो जगह आग लग गई। उधर यमन के हौथियों ने इस्माइल हनिये ब्रिगेड कायम किया है और युद्धाभ्यास यानी मैन्यूवर्स भी शुरू कर दिया है। इस ब्रिगेड में 310 मुजाहिदीन ने हिस्सा लिया है और ये 310 बटालियन नाम से जानी जाएगी। गौरतलब हो कि यमन के हौथियों को अमेरिका और यूरोप आतंकी संगठन कहते हैं, तो दूसरी तरफ चाइना, रूस, कोरिया जैसे मुल्कों समेत सत्तर फीसद दुनिया इन्हें आतंकी मानने को तैयार नहीं। कल यानी 6 सितंबर को चाइना के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने मांग की है कि यमन को top ten most powerful military nations in the world के तौर पर मान्यता दी जानी चाहिए। आज की तारीख में आपका एक रुपया फिलिस्तीन के लिए एक हज़ार के बराबर है। एजाज पाशा, जवाद अहमद मुकादम, सलाह अहमद मजुमदार, अब्दुल करीम, अब्दुल रहीम अब्दुल समद, इलियास भाई अली भाई पटेल, बहन रेशमा फरजाना, ज़मीर खान सलीम खान साहब समेत उन सभी मान्यवरों का शुक्रिया जिन्होंने गजा इमरजेंसी रिलीफ के लिए छोटे बड़े अमाउंट भेजे हैं। बहुत से नाम छूट गए हैं, अगले तीन वीडियो में कवर करेंगे। S D twenty four news को मिला फाइनेंशियल सपोर्ट और यूट्यूब के सभी सोर्सेज से जमा पंद्रह अगस्त से चौदह सितंबर तक की इमदाद U N R W A के जरिए फ़िलिस्तीन पहुंचाई जाएगी। तो ये थी आज की मुख्तसर जानकारी। मिलते हैं अगले वीडियो में तेलंगाना के जैनूर में हुए दंगों की ग्राउंड रिपोर्ट के साथ। तब तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह। आप देख रहे हैं social democratic news S D twenty four.